So back to the channel guys, this is Shubham Bajpayee. MP GK new 500 question series में हम ये सातवां वीडियो लेकर आए गए हैं। यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर 121 से लेकर 140 तक डिस्कस करने वाले हैं, जहाँ पे हम पूरे 20 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आपके सामने। पहला क्वेश्चन है 121 क्वेश्चन नंबर कहता है मध्य प्रदेश मुख्य रूप से है, तो ये मुख्य रूप से एक पठार है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 122 है जिसके नाम का मतलब मोर की जगह है वह कौन सा जिला है? तो मुरैना, मोर की जगह पे जो नाम पड़ा है वो मुरैना है। इसको आपको याद रखना है कि मोर की वजह से ही मुरैना का नाम मुरैना पड़ा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 123 है, भारत के भौगोलिक केंद्र का गांव है, तो जबलपुर के पास करोड़ी, ठीक है। वहाँ पे करोड़ी गांव है जबलपुर के पास, जो कि भौगोलिक केंद्र है भारत का, ठीक है। भारत का मानक मध्याह्न यहाँ से होकर गुजरता है, तो वो सिंगरौली से होकर गुजरता है। मध्य प्रदेश का कौन सा शहर इंडो गंगेटिक मैदान में आता है? तो ग्वालियर आता है। क्वेश्चन नंबर 126 कहता है कौन सा मध्य प्रदेश के पठारों में सबसे गर्म महीना है? तो वो मई महीना है। ग्वालियर का पुराना नाम क्या है? तो गोपगिरी के नाम से भी हम ग्वालियर को जानते थे। क्वेश्चन नंबर 128 है, मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सीमा किस प्रदेश से लगती है? तो राजस्थान प्रदेश से मध्य प्रदेश की सीमा लगती है। मध्य प्रदेश को मुख्य रूप से कितने प्राकृतिक भागों में बांटा गया है? तो 3 प्राकृतिक भागों में मध्य प्रदेश को बांटा गया है। बुंदेलखंड की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सिद्ध बाबा चोटी बुंदेलखंड की सबसे ऊंची चोटी है। क्वेश्चन नंबर 131 है, मध्य प्रदेश में पृथ्वी का केंद्र किस जगह माना जाता है? तो मंगलनाथ मंदिर उज्जैन में पृथ्वी का केंद्र माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 132 है, जबलपुर को मध्य प्रदेश की संस्कार राजधानी किसने कहा था? तो आचार्य विनोबा भावे के द्वारा मध्य प्रदेश के जबलपुर को संस्कारधानी कहा गया था। दमोह का प्राचीन नाम क्या है? तो तुंडीकेर जो है दमोह का प्राचीन नाम है। क्वेश्चन नंबर 134 है, मध्य प्रदेश की संगीत राजधानी किसे कहा जाता है? तो संगीत राजधानी जो है मध्य प्रदेश की वो मैहर है, और अगर संगीत नगरी की बात हम करें तो वो ग्वालियर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 135, वर्तमान में कर्क रेखा मध्य प्रदेश के कितने जिलों से गुजरती है? तो ये 14 जिलों से गुजरती है। क्वेश्चन नंबर 136 है, वह जिला जो परित्यक्त शहर कहा जाता है तो वो मांडू है। भारत की आज़ादी के बाद मध्य प्रांत की राजधानी क्या थी? तो वो नागपुर थी। क्वेश्चन नंबर 138 है, मार्बल रॉक कहाँ स्थित है? तो ये जबलपुर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 139 है, बुरहानपुर जिला किस साल स्थापित किया गया था? तो 2003 में स्थापित किया गया था। पारसली कौन से जिले में संबंधित है? तो ये सीधी जिले से संबंधित है। तो ये थे हमारे 140 क्वेश्चन जो हमने 7वें वीडियो तक कवर कर लिए थे। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।